हजारी बाग में विधायक अमबापरसाद के आवास पर पच्वास से अधिक के संख्या में JSC PGT के अभ्यरती पहुचे और विधायक अमबापरसाद का पुस्प गुच भेट कर माला पहना करके सुअगत किया है अभ्यरतीयों का कहना है कि JSC PGT के कुछ पेपर का परिडाम लंबित था जिस समस्या को लिए करके उन्होंने विधायक अमबापरसाद से मुलाकात की और मदद भी मांगी थी अभ्यरतियों का कहना था कि विधायक ने अपने विधानसबाचेतर के ना होने के पावजूद भी उनकी समस्याओं को सुना और इसके लिए JSC और मुंत्राले में बात की है हम लोगों की मुलाकात भी करवाई और आज इसी का परिणाम है कि इनका रिजल्ट प्रकासित हो क और पोड़न में अपना सभातार समय देखती थी कि हमारे पास फोटो और आपके न्यूस के चैनल से भी और मैडम कम्यस सारे अपडेट हमें मिलते थे और यह बताते हैं और और हमें फोटो भी देखती थी मैम की हमेशा फोटो वीडियोज आ रहे हैं और उसमें देखती थी कि मैम हमारी समस्याओं को मंत्री जितने भी मिनिस्टर है उनके पास दे कर जाती थी और मैम ने इतना ट्रिमेंडस जॉब मतलब किया है मतलब मैं बता नहीं सकती कि हम इतने आबारी है मैम के और हमेशा रहेंगे। को और को परेट किया गया। विधान सभा तक मुख्यमंतरी के पास हम लोगों को लेकर गए। जैसे सी कारेले लेकर गए। विभिन ने पदारीकारियों के पास लेकर गए। और हम लोगों की आवाज को लगतार बुलंद करते रहें। कि इनों का रिजल प्रकासन जल्द से कि सब मेरे परिवार के सदस्य की तरह हम भी युगा है ये भी युगा है और एक स्टूडेंट का संघर्ष अच्छे से समझते हैं स्टूडेंट को बहुत संघर्ष करना आजकल तो जो दौर चल रहा है उस पे हम उनके शूस पर अगर अपने आपको खड़े रखते हैं तो जो पीड़ा है वो बहुत ज्यादा है उनका संघर्ष बहुत ज्यादा है उसमें हर हाल में ये इच्छा है कि किसी भी हाल में उनको ये सारा जो एक्स्ट्रा संघर्ष वो नहीं करना पड़े हम ने कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया है हम बस इनकी आवास बने हैं इनको जगह तक पहुचाने का, प्रेशर डालने का काम किये हैं, मानिय मुखी मंतरजी से अनरोध किये हैं, विदान सबा हो यहां, मतलब हर जगे पे इनकी बातों को पहुचाने का काम किये हैं.